नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel YK online education में। उम्मीद है आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने अबोध बंधु बहुगुणा के बारे में पढ़ा था, जिनका मूल नाम जो था नागेंद्र प्रसाद बहुगुणा था और उनकी महत्वपूर्ण रचनाओं के बारे में मैंने आपको बताया था। और आज उसी कड़ी में यानी उत्तराखंड साहित्य के जो साहित्यकार हैं उनके अगले हमारे इसी कड़ी में अगले साहित्यकार जो हैं उनका नाम है जीवानंद श्रीयाल। तो उम्मीद है आपने पिछले सारे वीडियोस ज़रूर देखे होंगे। उत्तराखंड साहित्य के अंतर्गत बहुत सारे साहित्यकारों के बारे में मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ जो कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। और यदि आपने नहीं पढ़े हैं तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप उत्तराखंड साहित्य के नाम से डायरेक्ट यहाँ से जुड़ सकते हो और सारे वीडियोस आप ज़रूर देखिए और नोट डाउन करते रहिए, क्योंकि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही मैंने आपको तैयारी मैं यहाँ पे करवा रही हूँ। यदि आप उत्तराखंड LT की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग मुझसे जुड़ सकते हैं। मैं यहाँ पर अपने नोट्स के द्वारा क्या मैंने अपनी तैयारी के दौरान क्या प्रायोरिटीज़ रखी हैं, किस तरह से मैंने तैयारी की है, क्या मेरी रणनीति रही है, ये सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ अपने नोट्स के ज़रिए, ताकि आपकी भी थोड़ी सी हेल्प हो सके। क्योंकि हम सब जानते हैं कि आपका पेपर बहुत नज़दीक है, जुलाई में होना है और काफ़ी टाइम टाइम आपके पास बहुत कम समय है, तो इसलिए आपको कम समय में ज़्यादा यानी स्मार्ट स्टडी करनी है, तो इसके लिए आपको ज़्यादा भटकना ना पड़े, तो इसलिए मैं आपको अपने नोट्स से डायरेक्ट पढ़ा रही हूँ। तो आप लोग नोट डाउन करते रहिए, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आप उनको लिखते रहिए, याद करते रहिए। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। जीवानंद श्रीयाल जो कि आपके सिलेबस में रखे गए हैं उनके बारे में हम आज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इनका जो जन्म था वो सन 1926 में टिहरी जखनियाली ग्राम में हुआ था और इनकी मृत्यु 2004 में हुई थी। ठीक, चलिए बढ़ते हैं आगे, कुछ और जानकारी इनके बारे में जान लेते हैं। इन्होंने जो अपनी पहली कविता है वो 21 वर्ष की आयु में कथा व्यथा लिखी थी। कौन सी कविता थी? कथा व्यथा। ठीक है, कब लिखी थी? 21 वर्ष की आयु में। अन्य रचनाएं हैं इनकी गंगा जमुना का मैती बेटी। आ, तो शब्द से ही आप समझ पा रहे होंगे कि गढ़वाली भाषा में इन्होंने लिखा था। क्या लिखा था? गंगा जमुना का मैत बेटी, यानी कि गंगा जमुना के मायके से। ठीक है, गढ़ साहित्य सोपान मुंड निखोलू, और मुंड निखोलू भी एक क्या है, गढ़वाली की भाषा में लिखी गई, गढ़वाली बोली कहेंगे हम, गढ़वाली बोली में लिखी गई एक रचना है। ठीक है, मुंड निखोलू का मतलब क्या होता है आप लोगों को यदि समझ में आ रहा है तो मुझे, अगर आप इस वर्ड का अर्थ समझ पा रहे हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए इसका मतलब क्या होता है। आ, मेरा जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है इसका मतलब ये है कि किसी चीज़ से पीछा छुड़ाना। आ, आपको क्या लगता है ज़रूर लिखिएगा।
इनकी रचना है अगली जो डाली माटी, ये विशेष रूप से प्रसिद्ध हुई है। ये भी गढ़वाली में लिखी गई है और इसका नाम क्या है, डाली माटी, ठीक है। तो यही इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो कि मुझे मिली है और जितना मैं अपना अपनी तैयारी के दौरान जो मैंने याद रखी थी, तो आप भी यही चीज़ें याद रखिए, क्योंकि लगता है मुझे इससे ज़्यादा मिला भी नहीं और मुझे नहीं लगता कि कुछ ज़्यादा पूछा जाएगा, क्योंकि इन्होंने काफ़ी कम मात्रा में साहित्य लेखन किया है। तो यहाँ पर जो भी इनके इम्पोर्टेंट रचनाएँ थी वो मैं आपको बता चुकी हूँ। तो इससे ज़्यादा अगर कुछ मुझे और अगर मैं सर्च करती हूँ और मुझे मिलता है कहीं भी तो मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। फ़िलहाल के लिए इतना ही है इस वीडियो में। उम्मीद है आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। यदि अच्छा लगा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। कोई भी अगर आपको डाउट है तो क्वेश्चन है आपके मन में तो वो भी कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। कोई भी टॉपिक जो आप हिंदी साहित्य या व्याकरण के अंदर पढ़ना चाहते हो वो भी आप मुझे लिखकर भेजिएगा। मैं आपके डाउट पर ज़रूर मनन करूँगी और उस पर कार्य करूँगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले सेशन में, अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ध्यान रखिए, पढ़ते रहें। नमस्कार।